हेलो एवरीवन, मैं परमिंदर स्वागत करती हूँ आपका एक और नए vlog में। तो आगे भी आप सभी के साथ अपने दिन की vlog की शुरुआत करने के लिए। तो आज थंबनेल आपने देख ही लिया है कि ईशांत ने फरमाइश की है, उसे शाही पनीर खाना है। तो फिर चलिए बनाते हैं आज shahi pneer होटल जैसा स्वादिष्ट। और देखिए फिर कैसे बनाती हूँ मैं। और सबकी शिकायत थी ये कि आप वैसा घर का काम करते रहते हो तो किचन का बहुत कम दिखाते हो, तो आज मैं किचन में आ चुकी हूँ। तो देखिए ईशांत को बोल रही थी ये बड़ी इलायची है, इसको तोड़ दो किसी चीज़ के साथ, तो ईशांत तोड़ेगा। और ना shahi paneer बनाने तो लगी थी, तो रिफाइंड तो यूज़ करते नहीं, और जो मस्टर्ड ऑयल था वो ख़त्म हो चुका था, तो देसी घी में बना रही हूँ। और हो जाता है भाई कई बार ऐसा कि हम कुछ बनाने जाएं और कोई कई बार सामान ख़त्म हो जाता है, तो आज हमारे साथ वही वाला सीन हुआ है। तो मैंने इसमें डाल दिए हैं खड़े मसाले, बड़ी इलायची, तेज़पत्ता और काली मिर्च, धनिया, जीरा, जो भी खड़े मसाले हैं वो डाल दिए। और फिर ऊपर से मैंने मोटा मोटा प्याज काट लिया था, वो डाल दिया है। इसी तरह ही जब तक प्याज पकता है और हम काट लेते हैं ये देखिए टमाटर। तो भाई shahi paneer बन रहा है तो ग्रेवी के लिए तो इसमें टमाटर खूब अच्छे से जाते हैं, <laughs> तो अच्छे से टमाटर ले लिए हैं खूब सारे, यानी कि सब्जी जो हमारा shahi paneer बनने जा रहा है वो वाकई में ही shahi paneer लगे है ना। तो तो जब तक ये होता है, यानी कि प्याज और टमाटर सॉफ्ट होते हैं, जब तक हम कर लेते हैं पनीर कटिंग। और पनीर के मैंने बड़े-बड़े ही टुकड़े काटे हैं। तो ये देखिए जी, तो इनको पकाने के लिए टमाटर को इसमें थोड़ा सा मैंने नमक डाल दिया था कि ताकि ये जल्दी से पक जाए। और मिर्च डालना भूल गई थी मैं, हरी मिर्च। तो ये देखिए जी, अब हरी मिर्च भी डाल देंगे ताकि ये साथ के साथ पक जाए, है ना। तो यही सीन बना है भई आज का हमारे साथ। <laughs> तो ये देखिए ऐसा अब ये पक चुका है और गैस को ना बंद कर दिया। तो ठंडा होने के बाद इसको पीस लेंगे, ठंडा होने के बाद ही पीसेंगे, गर्म नहीं। और मेरी मिक्सी भाई सर्दियों से जब सर्दियों में लड्डू वगैरह बनते हैं ना, तब से दुकान पे पड़ी है। तो पहले तो दुकानदार से वो खो गई है, काफ़ी दिनों से उसको बोल रहे भाई ढूंढ दे ढूंढ दे। तो एक दो दिन पहले फ़ोन किया था कि हमारी मिक्सी मिली या नहीं मिली तो अब बोल रहा है कि मिल गई, ले जाना आके। और ये इनको टाइम नहीं मिला तो ये देखिए भाई ब्लेंडर से अब मैं इसको पीस लूँगी। अब क्या करें, जब मिक्सी नहीं है तो ब्लेंडर का ही यूज़ हम कर लेंगे। तो पानी डाल के इसको अच्छे से पीस लेंगे। पहले तो थोड़ा सा ये बाहर उछल रहा था और डर भी लग रहा था कि कभी आँखों में ना गिर जे। फिर जैसे ही पानी डाल के पीसा तो ये आसानी से पिस गया है। और ये देखिए भाई कढ़ाई में मैंने दोबारा से कढ़ाई में मतलब जीरे वगैरह का मतलब तड़का नहीं लगाया, सिर्फ उसमें थोड़ा सा हींग डाल दिया था और फिर छोड़ दिया जो हमने ये ग्रेवी तैयार की थी कढ़ाई में। और थोड़ी देर तक पका लेंगे इसको, जब तक मैं साफ़ कर देती हूँ हरा धनिया। साथ साथ ही सारे काम चल करते चलेंगे किचन के। और ना गर्मी, बहुत गर्मी हो रही है। वैसे तो रात भी बरसात आई है, मौसम ठीक ठाक ही है, फिर भी ना गर्मी हो रखी है। तो धनिया छांट दिया था और फिर मैं गैस साफ़ करने लगी थी। मैं कहा चलो जब तक गैस भी साफ़ कर लेते हैं तो साथ के साथ काम करते चले, सफाई वाला भी और खाने वाला भी, <laughs> खाना खाने नहीं बनाने वाला भी, खाना बनाने वाला काम भी साथ के साथ चलता रहेगा। तो इसके लिए भाई थोड़ी सी मैं करूँगी ब्रेड क्रम का प्रयोग, यूज़ करेंगे ब्रेड क्रम। मैंने दो चम्मच इसमें ब्रेड क्रम के डाल दिए। यही सीक्रेट है इसमें भाई, यही मतलब लोग बताते नहीं, छुपा के रखते हैं। तो इसमें दो चम्मच ब्रेड क्रम के डालोगे तो ग्रेवी बहुत अच्छे से बनेगी, लाजवाब, जैसी होटल में होती है ना, बस वही रेस्टोरेंट में वही वाली ग्रेवी आपको मिलेगी यहाँ पर। दो चम्मच मैंने ब्रेड क्रम के इसमें डाल दिए हैं। और मटर मैंने पहले ही उबाल दिया था, जब इधर मतलब टमाटर और प्याज पक रहे थे तभी मैंने मटर को उबलना रख दिया था और मटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका था। और मतलब सारी सब्ज़ी को कुल मिला के पंद्रह बीस मिनट में हमारी सब्ज़ी मतलब तैयार हो जाती है ये वाली। और हम सोचते रहते हैं पता नहीं कितना टाइम लगेगा, कितना मुश्किल है, कितना नहीं। तो वही है, थोड़ा सा नमक मिर्च चेक किया था, थोड़ा हमारे हिसाब से कम था, आप अपने हिसाब से डाल लेना। बाकी इसमें ज़्यादा कोई भी झंझटबाजी वाली बात नहीं है। और देखिए कितनी आसान तरीके से हमारा शाही पनीर बनके तैयार हो चुका है। तो उतार लेते हैं फुलके। निशांत को भी भूख लग गया, थोड़ा सा लेट हो जाते हैं भाई छुट्टी वाले दिन तो।
थोड़ा मेथी ये कसूरी मेथी होती है, इसको थोड़ा तवे पे सेक लेंगे और फिर डाल देंगे अपने इधर शाही पनीर में। और मलाई का यूज़ नहीं किया, आप मलाई भी डाल सकते हो, मलाई का इसलिए यूज़ नहीं किया, थोड़ा सा हमें स्पाइसी सा पसंद है और मलाई से ना थोड़ा मीठापन सा आ जाता है तो हमें वो पसंद नहीं है। और वैसे भी ये देसी घी में तड़का लगा हुआ था तो हमने मलाई नहीं डाली, आप डाल सकते हो। तो हमें तो स्पाइसी <laughs> ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने नहीं डाली। तो उतार लेते हैं जी फुलके गर्मा गर्म। मैं और ईशांत है, मास्टर जी जा चुके हैं स्कूल। <laughs> तो फिर वो तो ऐसे मतलब सुबह ज़्यादा मतलब ब्रेड वगैरह खा के चले गए हैं तो ज़्यादा हमें परेशान नहीं करते। तो बाद में मैं ईशांत आराम से खाना बना लेते हैं। तो ये था हमारा आज का ब्रेकफास्ट, है ना? ये रहा हमारा आज का ब्रेकफास्ट और लंच, क्योंकि ना साढ़े दस, ग्यारह, पौने ग्यारह होने वाले हैं तो फिर दोपहर को अब खाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। कोई मतलब मैंगो शेक वगैरह हम बना के पी लेंगे अगर भूख लगी है ना, मैंगो शेक वगैरह बन जाता है अब तो। आम तो रहते ही हैं, गर्मियों का सीज़न है और आम तो हर घर में रहते हैं, तो फिर मैंगो शेक बना के पी लेंगे। और मैं शांत को बोल रही थी भाई थोड़ी सी हेल्प कर मेरी, गर्मी यहाँ लग रही है और जल्दी से चलते हैं भाई रूम में। तो ये था जी आज का हमारा, ये था हमारा आज का दिनचर्या। दिनचर्या वैसे तो और भी है, बहुत सारे काम है, पर वही है, आप सभी बोलते हो कि आप किचन का नहीं दिखाते कि किचन में आपको कुछ बनाना आता है या नहीं, तो भाई मुझे किचन में भी सब कुछ काम आता है, बिल्कुल परफेक्ट हूँ। ये नहीं है कि झाड़ू पोछा कपड़े लत्ते ही कर रही हूँ, मैं किचन का भी बहुत अच्छे से काम कर लेती हूँ, जो भी किचन का बनाना खाना होता है, और बहुत ही सभी को मतलब पसंद आता है मेरे हाथ का खाना। <laughs> तो वही है भाई, आता तो सब कुछ है, तो टाइम की बात हो जाती है ना, तो अब किचन ही, किचन में ही काम किया करेंगे भाई, ज़्यादा तो किचन का काम फैलेगा अब छुट्टियों में। तो फुलके बन चुके थे और सलफ मैंने साफ़ कर दी जहाँ आटा था, और दो कटोरी में डाल ली सब्जी और रोटी रख ली है, खीरे रख लिए हैं। तो रोटियों पे लगाना था थोड़ा थोड़ा घी, <laughs> तो ईशांत की रोटी पे ज़्यादा घी लगना था और मेरी रोटी पे कम लगना था।
तो जी हमारी हो गई प्लेट तैयार और बिना मिक्सी के तो बना दिया हमने शाही पनीर, क्योंकि ना ज़्यादातर इसमें मिक्सी की ज़रूरत होती है ग्रेवी बनाने के लिए। और फिर हमने चख दिए भाई फट्टे। <laughs> और सच में भाई सब्ज़ी बहुत बहुत यमी स्वादिष्ट बनी थी। आइए आप भी खाइए भाई हमारे साथ, खाना तैयार हो चुका है, जिस जिसने नहीं खाया आ जाओ। तो कल मिलेंगे भाई आप सभी को एक और नए व्लॉग में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। बाय, टाटा।
तुम उसकी दोस्त।